नमस्कार दोस्तों, मैं vineet pandey और आज का जो टॉपिक है वो सबसे ज़्यादा स्पेशल टॉपिक है, एब्सर्ड लिटरेचर। अपने आप से सोचिएगा कि एब्सर्ड लिटरेचर को हिंदी में क्या कहते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल, बहुत सारे लोग जो आपको पढ़ाते हैं वो इंग्लिश में पढ़ा रहे होंगे। एब्सर्ड लिटरेचर एक ऐसी चीज़ है जिसे अगर अंग्रेजी भाषा में पढ़ाया जाए, खास करके उन बच्चों को जो अंग्रेजी माध्यम से नहीं आते हैं, यानी कि बच्चे जो TGT PGT की तैयारियां कर रहे हैं लेकिन गांव से हैं, ग्रामीण परिवेश से हैं, उनको इंग्लिश में चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं, उन लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो है ये। इसमें एब्सर्ड लिटरेचर के बारे में मैं हिंदी में बात करूंगा। मेरा पहला सवाल आपसे ऑलरेडी हो चुका है, एब्सर्ड लिटरेचर को हिंदी में क्या कहते हैं? जितने भी स्टूडेंट्स को आता है कमेंट्स में बताइएगा, मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। नाउ दोस्तों, अब चलते हैं Theatre of the Absurd. बहुत सारी चीजें हैं कि क्या चीज है एब्सर्ड, हम इसे बेतुका बोलते हैं जिसका मीनिंग ना हो। लेकिन एक सवाल उठता है कि मीनिंग नहीं है तो हमें उसे पढ़ना ही क्यों है? तो आइए हम सबसे पहले बात करते हैं कि एब्सर्ड या एब्सर्डिटी का मतलब क्या है। हम यहाँ पे देखेंगे कि एब्सर्ड हर वो चीज है जो आपके लिए हिंदी में जिसका कोई मीनिंग नहीं है, बेतुकी बात या बेतुकी एक्टिविटी, कुछ भी, कोई भी ऐसी चीज जो बिना तुक के है, यानी कि मीनिंगलेस है। अब अगर मीनिंगलेस है, हम जानते हैं कि ये बात तो मीनिंगलेस है, तो जब मीनिंगलेस है दोस्तों तो उसको पढ़ना ही क्यों है? क्या जरूरत है उसको पढ़ने की? जब मैं आपको कहूं कि आओ आप हम बैठते हैं साथ में और पढ़ाई करते हैं, और दोस्तों ये पढ़ाई जो है ये मीनिंगलेस है, इसका कोई फायदा नहीं है, आप में से कोई आएगा पढ़ने? कोई नहीं आएगा। तो सवाल उठता है कि जो मीनिंगलेस है, यानी कि जिसका मीनिंग ही नहीं है, जिसका कोई अर्थ ही नहीं है, अर्थहीन है, उसे पढ़ने की जरूरत क्या है? तो जी हाँ दोस्तों, स्पेशली आफ्टर होलोकास्ट, जो बहुत बड़े एक लेवल पे घटना हुई थी, हिटलर ने लाखों ज्यूज को मरवा दिया था, ज्यूज की किलिंग हुई थी। वहां पे क्या हुआ कि एक दिमाग में भय बैठ गया कि दुनिया में सिर्फ और सिर्फ कैओस है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ अशांति है, प्रॉब्लम्स हैं, दिक्कतें हैं। इसके बाद दोस्तों आता है वर्ल्ड वॉर टू का final result. World war two खत्म होता है 1945 में। आपको अच्छे से आइडिया होगा कि 1945 में जो वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ था, वो खत्म हुआ था एक न्यूक्लियर ब्लास्ट के साथ। एक एटॉमिक बॉम्ब जो जापान पे गिराया गया था हिरोशिमा में, दूसरा एटॉमिक बॉम्ब नागासाकी पे गिराया गया था। इसके बाद एक ऑफिशियल एंड शुरू होता है वर्ल्ड वॉर का, क्योंकि सबको पता चल गया कि अमेरिका के पास कुछ ऐसे हथियार हैं जो वो और उसके मित्र देश दूसरे देशों पे चला सकते हैं। इन शॉर्ट, जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ, जो लोग ऑलरेडी होलोकास्ट के पैनिक से निकले थे, जिन्होंने दुनिया में देखा कि बहुत व्यापक पैमाने पे नरसंहार हुआ है, वो सब लोग अपनी जिंदगी में एक एक्सेप्टेंस लेके आए और एक्सेप्टेंस ये था कि केओस एंड अनार्की यही जीवन का एक ऐसा सत्य है जो इस वक्त हर जगह चल रहा है। दुनिया में कोई मीनिंग नहीं है, दुनिया में कोई वैल्यू नहीं है, कुछ नहीं पता लाइफ में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। ये बनता है base, base of absurdity. W H Auden ने सितंबर 1 1939 करके एक बहुत अच्छी कविता लिखी है जिसमें वो कहता है कि जब वर्ल्ड वॉर शुरू होता है तो हमारे अपने सारे प्लान्स, ड्रीम्स सब एक्सपायर हो जाते हैं, सब खत्म हो जाते हैं। तो जब आपको समझ में आता है कि मानव जीवन अर्थहीन है, मूल्यहीन है, आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं क्योंकि आप पढ़ेंगे, आप क्वालिफाई करेंगे, आप प्रोफेसर बनेंगे, आपके सपने हैं। मैं इस वीडियो को बना रहा हूं, पढ़ा रहा हूं क्योंकि आप लोग पढ़ेंगे, आप लोग आगे बढ़ेंगे तो साथ-साथ मैं भी आगे बढ़ूंगा, मेरे भी सपने हैं। लेकिन हम दोनों के सपनों पे कंट्रोल किसका है? सोचिए, हम दोनों के सपनों पे कंट्रोल है उन पावरफुल कंट्रीज का जो जब चाहें न्यूक्लियर वॉर स्टार्ट कर सकते हैं। रशिया यूक्रेन के वॉर में पूरी धारणा बनी हुई थी कि थर्ड वर्ल्ड वॉर हो जाएगा। इमेजिन करिए थर्ड वर्ल्ड वॉर शुरू हो जाता तो क्या आपके एग्जाम्स होते, क्या आपकी वैकेंसीज निकलती, क्या मैं पढ़ा पाता आप सबको? तो आपके और मेरे सपने आपके और मेरे लिए वैल्यूएबल हैं, मीनिंगफुल हैं, लेकिन पूरी दुनिया के हिसाब से देखा जाए तो मीनिंगलेसनेस है। क्या गलती थी उन लोगों की जो हिरोशिमा और नागासाकी में एक सुबह उठे और शाम का सूरज नहीं देख पाए? तो दोस्तों, ये meaninglessness concept, chaos, anarchy, confusion, ये सब कुछ एक साथ आकर के जो एक माइंडसेट क्रिएट करता है उसे एब्सर्डिटी माइंड कहते हैं। सोचिएगा, हिंदुस्तान के इतने सारे देवता, फिर अलग-अलग रिलीजन्स के इतने सारे देवता, क्रिश्चियंस के देवता, मुस्लिम्स के देवता, सिखों के देवता, ये सारे देव देवता कहाँ थे जब एक न्यूक्लियर ब्लास्ट हुआ, लाखों लोग मारे गए? क्या उन देवों को नहीं पता था? वो रोक नहीं सकते थे? मैं जानता हूं इसके जवाब में आप ऐसे बहुत सारे बच्चे कहेंगे कि यही प्रभु की इच्छा थी। लेकिन दोस्तों, क्या प्रभु की इच्छा यही है कि हम कभी भी मर जाएं? तो कम से कम हमारे जीवन का उद्देश्य तो हमें बताया जाए। हम जन्म लेते हैं क्यों, हमारा जो अंत समय आता है वो क्यों आता है, इस दुनिया में आने का मकसद क्या है, क्या हमारे कोई सेट टारगेट्स हैं, या क्या हम सिर्फ एक लैब एक्सपेरिमेंट हैं? एक थ्योरी ये भी है कि हम किसी एलियन प्रजाति के लैब एक्सपेरिमेंट हैं। एडम एंड एव जो धरती पे आए थे वो पहले इंसान एक्चुअली एक दुनिया का पुनर्निर्माण करने के लिए लैब एक्सपेरिमेंट पर्पस से भेजे गए थे। तो क्या हमारा यही अस्तित्व है?
रिमेंबर दिस थिंग दोस्तों, एब्सर्ड लिटरेचर सवाल करता है, आंसर्स नहीं देता। सवाल यह है कि पहले मुर्गी आई कि अंडा। अब अपने आप से पूछो कि क्या आपको पता है इसमें से पहले क्या आया। तो दोस्तों, एब्सर्डिटी एक मीनिंगलेस सिचुएशन है। अब आपने इसका मतलब समझ लिया, आपने सब कुछ समझ लिया। अब आता है सवाल कि हमें इसे क्यों पढ़ना चाहिए, why do we have to study absurdism, absurdist literature. दोस्तों, जब आप किसी चीज को पढ़ते हैं, अध्ययन करते हैं, तो आप उसका सिर्फ एक वन साइडेड पैटर्न नहीं देखते, आपको कॉइन का दूसरा साइड भी देखना होता है। अगर आप हमेशा पॉजिटिविज्म को ही पढ़ेंगे, पॉजिटिविज्म की थ्योरी प्रोपाउंड की थी ऑगस्ट कॉम्ते ने, बहुत ही बड़े दार्शनिक थे, फिलोसफर थे। ऑगस्ट कॉम्ते ने जिंदगी में एक ही मोटो दिया था, be positive, be positive, positivism, so that एक अच्छी सोसाइटी डेवलप हो सके। लेकिन कल्चर स्टडीज के जो राइटर हैं मैक्स वेबर, जो कल्चर स्टडीज की जो परिकल्पना है उसमें आते हैं, वो कहते हैं कि हमें एंटी पॉजिटिविज्म की भी रिक्वायरमेंट है, हमें पॉजिटिविज्म की दूसरी तरफ भी देखना चाहिए। कॉइन जो है उसके दो साइड है, हमें दोनों तरफ देखना है। हम कहते हैं ये मीनिंगलेस है। क्या वो सबके लिए मीनिंगलेस है? कोई भी मीनिंगलेसनेस थिंग वो आपके लिए मीनिंगलेस हो सकती है, सामने वाले के लिए मीनिंगलेस हो, इसका कोई एक रिकॉर्ड नहीं है, कोई कंफर्मेशन नहीं है। अब हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं जो बहुत ही फेमस राइटर ने किया था, और चूंकि लेक्चर अब एक क्लासरूम लेक्चर में कन्वर्ट हो रहा है, हम दूसरी स्लाइड पे चलते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों, आप देखेंगे Albert Camus, one of the famous writer, ये वो राइटर हैं जिन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था एब्सर्डिटी का। द वर्ड एब्सर्ड सबसे पहले इस्तेमाल हुआ था इनकी फेमस बुक जो 1942 में लिखी गई थी, the myth of Sisyphus, the myth of Sisyphus. ये जो फेमस किताब है इसमें यहाँ पे एक दृश्य आता है जहां पे सिसिफ्यूज को किंग एक पनिशमेंट देता है। जो पनिशमेंट है वो ये है कि एक गोल कलर का, एक गोल डिजाइन का पत्थर है, एक बाउल्डर है, और उनको इस पत्थर को यहां ले जाके यहां पे प्लेस करना है, शिफ्ट करना है। बस जैसा कि हम जानते हैं गोल पत्थर है, राउंड शेप है, ये पत्थर हमेशा नीचे आ जाता है। फिर वो दोबारा इस पत्थर को यहां लेके जाते हैं, यहां लेके जाते हैं, और ये यहां से फिर नीचे गिर जाता है। देख, देखा जाए तो किंग ने एक बहुत ही स्मार्ट पनिशमेंट दिया था, एक ऐसा पनिशमेंट दिया था जो पनिशमेंट कभी खत्म नहीं होगा। क्यों खत्म नहीं होगा? क्योंकि ये पत्थर कभी टिकेगा ही नहीं, ये पत्थर कभी भी नहीं टिकेगा, और वो हम इंसान फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, परेशान हो जाएगा, क्योंकि वो इसको कर ही नहीं पा रहा है। अब देखा जाए दोस्तों तो जो ये क्रिया है, जो यहाँ पे सिसिफ्यूज इस पत्थर को पहाड़ पे ले जाने की कोशिश कर रहा है और बार-बार निरंतर प्रयास करता रहता है, क्या इससे कोई सामाजिक बदलाव होने वाला है? क्या समाज में इससे कोई नई अवधारणा आ जाएगी? क्या समाज में कोई नए चेंजेस शुरू हो जाएंगे?
देखा जाए तो ये जो एक प्रक्रिया है जिसमें एक पत्थर को वहां पे रखना है एक नुकीले पॉइंट पे और ये पत्थर नीचे आ जाता है, इसका सामाजिक रूप से कोई वैल्यू नहीं है। ये एक ऐसी प्रक्रिया है, एक ऐसा कर्म है जिसका समाज में कोई बेनिफिट नहीं है। किंग बहुत समय के बाद अपने सोल्जर्स को बोलता है कि जाओ देख के आओ, सिसिफस अभी तक फ्रस्ट्रेट हुआ कि नहीं हुआ, सॉरी बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है, हाथ जोड़ रहा है कि नहीं जोड़ रहा है। सोल्जर्स आते हैं तो देखते हैं कि सिसिफस जो इस पनिशमेंट में अभी भी लगा हुआ है, लगातार लगा हुआ है, सिसिफस खुश है, उसे अपने जीवन का लक्ष्य मिल गया है, उसने ठान लिया है कि वो इस पत्थर को उस नुकीले किनारे पे, पहाड़ की चोटी पे ले जाके ही रहेगा और जरूर करेगा। उसकी जिंदगी का ये लक्ष्य बन गया है, उसकी जिंदगी अब एक सधे हुए रास्ते पे चल रही है। लेकिन देखा जाए तो क्या ये लक्ष्य मीनिंगफुल है? क्या इससे कोई मीनिंग मिलेगा समाज को? समाज में महंगाई तो कम नहीं हो जाएगी कि वो पत्थर ऊपर रख दिया है या राजा जो है वो रिजाइन कर देगा? लेकिन मीनिंग है किसके लिए? सिसिफस के लिए। उसकी जिंदगी का एक ही लक्ष्य है कि मुझे ये करके दिखाना है। तो जो समाज के लिए मीनिंगलेस है वो सिसिफस के लिए मीनिंग है। और इस बुक में एक बहुत अच्छी लाइन आती है, one must assume Sisyphus is happy. Sisyphus जो है वो खुश है। तो ये चीज आती है दोस्तों कि जो आप मीनिंगलेस बोल रहे हो उसका एक्चुअली मीनिंग है, लोग उसको देख रहे हैं। आप एक चीज देखिएगा, बहुत सारे लोगों में ए आर रहमान, लता मंगेशकर या बहुत अच्छे अच्छे सिंगर्स को प्रेज किया है, इनके होने के बावजूद भी धिंचक पूजा जैसे सिंगर्स भी चल रहे हैं। क्यों चल रहे हैं? जिन्हें न सुर का पता है न ताल का पता है, क्योंकि वो एक जस्ट अपोजिट साइड लेके आ रहे हैं कि म्यूजिक को खराब कैसे किया जा सकता है, एक डिफरेंट तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। जो एक अदर साइड है वो मीनिंगलेस है, बट अगेन उसकी क्यूरियोसिटी है, हम उसे देख रहे हैं, वो उसके लिए मीनिंगफुल है, उसे पता है पब्लिक देखेगी, कुछ भी डालो, और हम भी देख रहे हैं। इनफैक्ट कई बार मुझे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर आप टीचर हो, आपसे ज़्यादा सब्सक्राइबर तो धिंचक पूजा के हैं। तो मैं कहता हूँ मेरे फॉलोअर्स समझदार हैं, सोच समझ के करते हैं। लेकिन एक चीज़ देखिएगा दोस्तों, चल रही है कि नहीं चल रही चीज़ें, स्टूपिड चीज़ें हो रही नहीं हो रही हैं, मीनिंगलेस चीज़ें भी एग्जिस्ट करती हैं। And that was their opinion. इनका ये था कि मीनिंगलेसनेस को भी पढ़ा जाए, because every meaningless thing has a meaning. हर मीनिंगलेस चीज़ के अंदर भी एक मीनिंग है। आपसे मैं एक सिंपल सा सवाल पूछूंगा, आपको इस वीडियो का महत्व समझ में आ जाएगा, आपको समझ में आएगा इस वीडियो में मैं क्या कहना चाहता हूं। इसके बाद मैं आपको राइटर्स के बारे में बताऊंगा जो आपको जरूर पढ़ने हैं। देखिएगा, आप में से बहुत सारे लोग किसी न किसी मैड पर्सन से मिले होंगे, जिसे आप हिंदी में पागल बोलते हैं।
आप किसी न किसी पागल से, किसी न किसी मैड पर्सन से मिले होंगे। किसे कहते हैं आप पागल? आपके अकॉर्डिंग पागल कौन है, मैड कौन है, वो ऐसा क्या करता है कि वो पागल है? क्या वो फटे पुराने कपड़े पहनता है अजीब गरीब ढंग से? तो आजकल तो इंडिया में बहुत सारे फैशनेबल लोग आपको ऐसे मिलेंगे। क्या वो किसी चीज की परवाह नहीं करता, कहीं भी बैठ जाता है, कहीं भी उठ जाता है, कहीं भी सो जाता है, कुछ भी खा लेता है? तो ये तो हिप्पी लाइफस्टाइल हो गया। क्या वो आप सबकी तरह एक सोशल स्ट्रक्चर में, एक परिवार में नहीं रहता है, सुबह उठ के काम पे नहीं जाता है? तो ये तो उसका एक पर्सनल अधिकार है उसका, ही वो करे ना करे। आप उसे पागल क्यों कहते हो? ऐसा क्या है जिसे आप उसके, जिस कारण आप उसको कहते हो कि यार ये पागल है? कुछ लोग हम बोलते हैं ना प्यार में पागल है, तो प्यार में जो पागल है वो सोशली पागल थोड़ी होता है, वो कुछ समय के लिए थोड़ा सा आप लोगों की तरह बिहेव नहीं करता। कोई बोलता है मैं करियर के पीछे पागल हूं, तो क्या वो पागल होना अच्छी बात है या बुरी बात है? What is the theory of madness? पागलपन की अवधारणा क्या है? आप खुद बताइए, आप कौन से पागल होना चाहते हैं? प्यार के पागल होना चाहते हैं या करियर के पीछे पागल होना चाहते हैं या बहुत सारे पैसे लेके पागल होना चाहते हैं? आप बोलोगे सर बहुत सारे पैसे हो गए। सवाल ये है दोस्तों, पागल हम उसे कह रहे हैं जो एक्चुअली एक सोशल स्ट्रक्चर को डिफाई करता है, मना करता है, उसे इग्नोर करता है। अगर मैं सुबह उठ के काम पे जाता हूं और एक आदमी ऐसा है जो सुबह उठ के टीवी देखने लगता है और मस्त रहता है, कहीं भी घूमता है, कुछ भी खाता है, तो मैं उसे पागल कहता हूं। क्यों? क्योंकि मेजॉरिटी मेरे जैसे लोगों की है। अब आप एक बात बताइए कि पागल खाने के अंदर जितने सारे मरीज हैं, उन सारे पागलों के बीच में आप एक जो डॉक्टर हैं, आपको पता है उन पागलों के लिए आप पागल होते हैं? तो ये it's all about majority perception. Society के कुछ रूल्स बने हुए हैं। रेने डेस्कार्ट्स का एक फेमस कोटेशन है जो आपको लिखना है यहाँ पे। रेने डेस्कार्ट्स कहता है कि I think therefore I am. This is a philosophy by him. He says I think therefore I am. इसको ध्यान से देखिएगा, ये आपको पढ़ने के साथ साथ पढ़ाने में भी आएगा। मैं सोचता हूं और इसी वजह से मैं एग्जिस्ट करता हूं। मेरा सामाजिक महत्व सिर्फ इसलिए है क्योंकि मैं समाज में सोचता, समझता और बिहेव करता हूं। अगर मैं सोचूं ना, समझूं ना और बिहेव ना करूं तो मैं एग्जिस्ट नहीं करूंगा। तो हम जिसे पागल कहते हैं वो एक्चुअली समाज के हिसाब से सोचता नहीं है, उसे नहीं पता किससे क्या बोलना है, किसके सामने फॉर्मेलिटी करनी है, किसके सामने एक्टिंग करनी है। मैथमेटिक्स के सबसे बड़े गुरु श्रीनिवास रामानुजन, आदरणीय श्रीनिवास रामानुजन, जो कि one of the first member थे रॉयल सोसाइटी के फेलो मेंबर भारत से, गणित के महानतम विज्ञानी, उनको एक पागल मिलता है। उनके बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि इस पागल से तुम क्यों बात कर रहे हो, इस पागल को क्यों सिंपैथी दिखा रहे हो, ये पागल तो एक पागल है।
उन्होंने कहा कि ये जो पागल है ये मुझसे ज़्यादा खुश है, तुमसे ज़्यादा खुश है। इस पागल के मन में एक अपनी दुनिया है, अपनी दुनिया में वो मस्त है, अपनी दुनिया में वो खुश है। दुनिया उसे पागल कह रही है, लेकिन मैं जानता हूँ कि वो हम सबसे ज़्यादा खुश है क्योंकि उसकी एक अपनी दुनिया है। और वो कहते थे कि मैं एक अपनी दुनिया चाहता हूँ मैथ्स की, मैं मैथ्स के पीछे पागल हूँ। कभी आपने चीज़ सोची है कि जो लोग सोसाइटी के बारे में नहीं सोचते, दुनियादारी के बारे में नहीं सोचते, वो कहीं ना कहीं बहुत खुश होते हैं? हिप्पी कल्चर्स के बारे में सोचिए। ऋषिकेश गंगा के किनारे आपको बहुत सारे हिप्पी मिलेंगे जो दुनिया का जो स्ट्रक्चर्ड ऑर्डर है उसको छोड़ करके एक ऐसी लाइफ जीते हैं जिसमें सिर्फ वो ट्रैवलिंग करते हैं, खाना खाते हैं, रहते हैं, बस। ना किसी तीन मंजिला मकान की ज़रूरत है, ना किसी महंगी कार की ज़रूरत है। आपको नहीं लगता कि जो पागल कॉन्सेप्ट है एक्चुअली वो उनका मीनिंग है, वो उन लोगों का मीनिंग है? और दोस्तों एक चीज़ मैं आपसे और कहना चाहूँगा कि अगर भविष्य में कभी कोई पागल दिखाई दे तो सिंपैथेटिक रहिएगा, क्योंकि वो पागल अपनी दुनिया में जी रहा है और वो पागल नहीं है। आइए अब चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट राइटर्स के बारे में। कौन-कौन से राइटर्स आपको एग्जाम के लिए बहुत जरूरी हैं। एब्सर्ड लिटरेचर में बहुत सारे राइटर्स हैं, लेकिन कौन-कौन से राइटर्स पेपर में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं उनके मैं आपको नाम बता रहा हूं। सबसे पहले आपको देखना है एल्बर्ट कामू को। एल्बर्ट कामू की सबसे famous work the myth of Sisyphus and Outsider. इसके बाद दोस्तों आपको जाना है यूजीन आयनेस्को पे। फेमस बुक जो है वो राइनोसेरस है, मस्ट रीड है, आपको जरूर पढ़ना है। कैरेक्टर्स के नाम याद रखिएगा। साथ में तीसरा जो राइटर आता है और सबसे इंपॉर्टेंट राइटर है वो है जीन जेने। जीन जेने एक ऐसा राइटर था जो बाय नेचर क्रिमिनल था, लेकिन एब्सर्डिज्म और एग्जिस्टेंशियल राइटिंग्स में जीन जेने का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। फेमस बुक बालकनी। इसके बाद आपको हेरोल्ड पिंटर पढ़ना है। Harold Pinter the birthday party अपने आप में बहुत ही बड़ा क्लासिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है। फिर आपको चेक करने हैं कुछ ऐसे राइटर्स जो थोड़े बहुत एब्सर्ड हैं। Edward Albee, famous book Jew story अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। इन सारे वर्क्स के साथ साथ एक और एब्सर्डिस्ट वर्क है जिसको आपको एज ए थ्योरी पढ़ना है, ये मार्टिन एस्लिन का वर्क है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा Martin Esslin is the first person who coined the group Absurdist School, the Theatre of the Absurd. Martin Esslin का 1961 का जो फेमस वर्क है the theatre of the absurd, ये पहला ग्रुप था जिसने राइटर्स के बारे में बात की, डेवलप किया एक प्रॉपर ग्रुप को। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एब्सर्ड वर्ड किसने बनाया है, कॉइन किया है, और एब्सर्ड थिएटर ग्रुप किसने कॉइन किया है। तो आप यहाँ पे दोबारा से देख लीजिएगा मेरी इस तरफ एब्सर्ड वर्ड कॉइन किया गया है फेमस राइटर एल्बर्ट कामू। जी हाँ, नोट कीजिएगा, एब्सर्ड वर्ड कॉइन किया गया है फेमस राइटर एल्बर्ट कामू के द्वारा famous book myth of Sisyphus में। जबकि एब्सर्ड थिएटर ये पूरा ग्रुप है, it has been coined by Martin Esslin in the famous work the theatre of the absurd. दोस्तों, ये एक हिंदी में प्रेजेंटेशन था उन बच्चों के लिए जो TGT, PGT या D triple S B का एग्जाम दे रहे हैं। आप चाहते हैं कि मैं इस तरह के और प्रेजेंटेशंस हिंदी में दे दूं तो इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जिनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आपके कमेंट्स में ये चीज़ हमें ज़रूर चाहिए कि क्या हिंदी में भी आपको English literature पढ़ाया जा सकता है, क्या ये आपके लिए मददगार है। आप जैसा सजेस्ट करेंगे हम उसके हिसाब से आपकी सेवा में तत्पर रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।